नमस्कार, मेरा नाम है मान, INBCN NEWS में आप सभी का स्वागत करता हूं। सीधी बात मान के साथ। इमेजिन करो आप डॉक्टर के पास गए इलाज करवाने, डॉक्टर ने एक पर्ची में दवाई लिख के दिया, आप मेडिकल स्टोर गए, वहां से दवाई लिए, घर आए, दवाई लेना शुरू किए और एक खबर आई कि जो डॉक्टर से आप इलाज करवा रहे थे वो डॉक्टर नकली है। सोचकर भी डर लगता है। और ऐसा पिछले दो महीने से मेडिकल में हो रहा है। एक फर्जी डॉक्टर पिछले दो महीने से लोगों का इलाज कर रहा है। उस फर्जी डॉक्टर का नाम सिद्धार्थ जैन है। उनका सपना था डॉक्टर बनने का, लेकिन घर की परिस्थिति ठीक नहीं थी, इसके वजह से वो डॉक्टर नहीं बन पाए। उन्होंने नर्सिंग का कोर्स करना शुरू किया, वो भी अधूरे में छोड़ दिया, लेकिन डॉक्टर तो बनना था, पैसे भी नहीं थे, लेकिन पढ़ाई भी नहीं करना था। तो क्या हुआ, मेडिकल प्रशासन की लापरवाही ने उनके सपनों को हकीकत में बदल दिया और वो दो महीने तक फर्जी डॉक्टर बनकर लोगों का इलाज कर रहे थे। ना जाने इसके वजह से कितने लोगों की जान खतरे में आ गई होगी, इसके बारे में अंदाजा लगाना जरा मुश्किल है। लेकिन सिद्धार्थ जैन से जब भी कोई पूछता था तो किसी को सीएमओ, किसी को रेसिडेंट डॉक्टर, किसी को सीनियर रेसिडेंट डॉक्टर बताया करते थे। फिलहाल मेडिकल प्रशासन ने उनको पकड़ लिया और पुलिस के हवाले कर दिया। सिद्धार्थ जैन महल एरिया में रहता है। डॉक्टर का यूनिफॉर्म और एमबीबीएस की नेम प्लेट हमेशा लगी रहती थी। सिद्धार्थ जो कि नकली डॉक्टर है, अलग-अलग ओपीडी में घूमता था और जब कोई पूछता था तो किसी को सीएमओ, किसी को रेसिडेंट डॉक्टर, किसी को सीनियर रेसिडेंट डॉक्टर बताया करता था। कोविड के वक्त भी वो वहीं पर मौजूद था। अभी तो सिर्फ एक डॉक्टर के बारे में पता चला है, ना जाने ऐसे कितने डॉक्टर और कितने नर्स वहां पर मौजूद होंगे, ना जाने वो लोग कितने लोगों की जिंदगी के साथ खेल रहे होंगे। मेडिकल प्रशासन पर कई सवाल उठते हैं। क्या उनके पास कोई भी डॉक्टर की लिस्ट नहीं है जो वहां रोज प्रेजेंटी या एब्सेंटी लगाते हैं? क्या उनको नहीं पता कि कौन किसका इलाज कर रहा है? क्या मेडिकल प्रशासन के पास किसी की भी डिटेल्स मौजूद नहीं है? क्या ये लोगों की जिंदगी के साथ खिलवाड़ नहीं हो रहा है? मैं मान यहां से तो अलविदा, मिलूंगा अगले एपिसोड में। सीधी बात मान के साथ।